Pakistan की सियासत में फिर हंगामा बरपा है। Pakistan के पूर्व प्रधानमंत्री Imran khan पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। उनके खिलाफ शनिवार रात आतंकवाद निरोधक कानून के तहत केस दर्ज हुआ। इमरान की गिरफ्तारी की आशंका को देखते हुए Pakistan के कोने कोने से इमरान समर्थक इस्लामाबाद के करीब बनी गाला पहुंच रहे हैं। बनी गाला में Imran khan का घर है। उनके घर के बाहर समर्थकों का भारी हुजूम उमड़ पड़ा है। इमरान कहां हैं, इसे लेकर अटकलें जारी हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वो बनी गाला में नहीं है, लेकिन उनके समर्थक कह रहे हैं कि इमरान वहीं पर हैं। इमरान पर आरोप इस्लामाबाद के पुलिस के कप्तान और एडिशनल डिस्ट्रिक्ट और सेशन जज को धमकाने का है। आइए आपको सुनवाते हैं इमरान का बयान, जिसकी वजह से वो मुसीबत में घिर गए।
इस्लामाबाद आई जी, तुम और डी आई जी, तुम्हें तो हमने नहीं छोड़ना, तुम्हारे ऊपर केस करना हमने। और और मैजिस्ट्रेट साहिबा जेबा, आप भी तैयार हो जाएं, आपके ऊपर भी हम एक्शन लेंगे। आप सबको शर्म आनी चाहिए। पेमरा को इस्तेमाल, अब पेमरा भी आ गया। पेमरा कहता है कि जनाब Imran khan की लाइव तकरीर नहीं हो सकती। क्या जुर्म किया Imran khan ने? जुर्म ये किया है, सिर्फ जुर्म एक है कि वो कभी चोरों के टोले को तस्लीम नहीं करेगा, ये जुर्म है उसका।
आई जी को और डी आई जी को और जज को मुखातब करके ये कहना कि मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, और फिर उसको एडिशनल डिस्ट्रिक्ट सेशन जज जो खातून है उनका बाकायदा नाम लेके, यानी इस तरह से तो कभी किसी ने नहीं किया, तो उसका नाम लेके जो है वो किस एक बड़े ही जो है वो रऊनियत के अंदाज में कि हम तुम्हें छोड़ेंगे नहीं, तो ये धमकी नहीं है तो और क्या है। कार्रवाई जो है वो एक जुडिशल या एक पुलिस ऑफिसर जो अपने जो है वो ड्यूटी सर अंजाम दे रहा है, तो सियासी लोग सियासी लोगों के खिलाफ या गवर्नमेंट के खिलाफ तो बात करते हैं, इस तरह से ऑफिसर्स के नाम लेके ये तो इसने एक नई रवायत जो है वो डाली है। और ये आदी मुजरम है, ये दो हज़ार चौदह में भी जो है वो यही कुछ करता रहा है। लेकिन अब जब इन चीज़ों को उस बात से अटैच किया जाए जो बयानिया इन्होंने बाकायदा पार्टी के लेवल पे जो है वो लसबेला के शोहदा के खिलाफ इन्होंने इख्तियार किया, जो लबो लहजा शोहदा के मुतल्लिक इख्तियार किया, और उसके बाद फिर जो ए आर वाई पे Shahbaz Gill ने जो बयानिया, जो मौक़िफ़ इख्तियार किया और जिसकी जो है वो जिसका बाद में मुकदमा दर्ज हुआ, तो कल आप इसका जो खिताब है पूरा देख लें तो ये उसी बयानिए और उसी मुकदमे के गिर्द जो है वो घूम रहा था, उसी के जो है लेने देने, जज ने अगर रिमांड नहीं दिया या रिमांड दिया तो वो वही मुकदमा था।
राणा साहब, जो जो लबो लहजा था इमरान खान का,
तो इस तरह से ये जो बात है कि आप अदारों के खिलाफ जो है वो इस तरह का बयानिया तरतीब दें कि आप वहाँ पे एक यानी फौज के अंदर आप रैंक्स का नाम लेके कहें कि जी ये इस रैंक तक तो आप बड़े ठीक हैं, बड़े मुहिब्बे वतन है और इससे ऊपर जो है ये गैर मुहिब्बे वतन है और आप अपनी कमांड जो है उसको डिसओबे करें।
राणा साहब, इस तरह की तफरीक करना इदारों में,
यानी ये तो एक ऐसा अमल है कि जिसको कोई रियासत बर्दाश्त नहीं कर सकती।
इस तरह।
आपको दिखाते हैं Pakistan में आधी रात से अब तक क्या क्या बवाल मचा है, वो भी हम आपको जरा विस्तार से बताते हैं, जिसके बाद इमरान की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं।
इस्लामाबाद आई जी, तुम और डी आई जी, तुम्हें तो हमने नहीं छोड़ना, तुम्हारे ऊपर केस करना हमने।
सारे लोग सुन लें, आज से लड़ाई शुरू है। हमसे जंग करनी है या सुलह करनी है, फैसला आपका है।
Pakistan की सियासत में एक बार फिर ऐलान जंग। एक तरफ इमरान और उनके समर्थक और दूसरी तरफ Pakistan की हुकूमत। तस्वीरें देखिए। आधी रात के वक्त Pakistan तहरीक इंसाफ पार्टी के बड़े नेता और कार्यकर्ता सड़कों पर हैं। रावलपिंडी से इस्लामाबाद तक, लाहौर से फैसलाबाद तक इमरान के चाहने वाले गुस्से में हैं।
आज भी मुल्क का वजीर आजम Imran khan है, चोर और डाकू नहीं है। कौमी सलामती, कौमी मईशत, कौमी एसेट्स, कौमी असासे कौम के साथ होते हैं और आज कौम Imran khan के साथ है। सारे लोग सुन लें, आज से लड़ाई शुरू है। लड़ोगे, मरोगे, Imran khan के साथ खड़े होगे। Imran khan की लाइव कवरेज रोकने वालों, रोक सको तो रोक लो, Imran khan आ रहा है।
इमरान समर्थकों में उबाल मार रहा है। बड़े नेता से लेकर आम कार्यकर्ता तक सीधी सीधी धमकी दे रहे हैं कि रेड लाइन क्रॉस ना करे पाकिस्तानी सरकार।
जो रेड लाइन है, अगर उसको क्रॉस किया गया तो फिर पूरे Pakistan में अनार्की फैलेगी। आप लोग मत ऐसा करें। खान आलमी सतह का लीडर है, ये ड्रामेबाजी के झूठे मुकदमे बना के मत खराब करें। Pakistan की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के साथ ये ड्रामा है, ये ज्यादती है और ज्यादती कारकुनान फिर घरों से निकल आएंगे, उनको रोकना मुश्किल होगा।
पाक सरकार को चेताया जा रहा है कि अगर इमरान को हाथ लगाया तो अंजाम सही नहीं होगा।
तारीख इन्हें कभी माफ नहीं करेगी। आप लोगों का गुस्सा देख लें, सुबह के दो बजे लिबर्टी में जगह खत्म हो गई है, बीस पच्चीस हजार बंदा यहाँ पे खड़ा है। तो ये मुझे समझ नहीं आती कि ये कौन इनके मुशीर हैं जो इनको इतने बुज़दिलाना फैसले कह रहे हैं। मुकाबला करें आके मैदान में, इंतखाबात में। ये क्या तरीका है कि आवाज बंद कर दो, चैनल बंद कर दो, बंदा उठा लो, गिरफ्तार कर लो, इससे कुछ नहीं होने वाला।
एक तरफ इमरान पर गिरफ्तारी की तलवार लटकी थी तो दूसरी तरफ आधी रात तक इन बातों पर अटकलें तेज थी कि इमरान कहां हैं। बीती रात Imran khan रावलपिंडी के लियाकत बाग मैदान में एक रैली को संबोधित कर रहे थे। केस दर्ज होने के बाद इस्लामाबाद के बानी गाला में उनके आवास के बाहर बड़ी संख्या में P T I कार्यकर्ता जमा हो गए। Pakistan की मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया कि Imran khan रावलपिंडी से बानी गाला नहीं लौटे, वो खैबर पख्तूनख्वा या लाहौर की तरफ निकल चुके हैं। लेकिन उनके कार्यकर्ताओं का दावा था कि इमरान बानी गाला में ही हैं और उनकी सुरक्षा कर रहे हैं।
ये मैं बनी गाला में खड़ा हूँ। अभी जो भी कह रहा है Pakistan में Imran khan यहाँ पे नहीं है, Imran khan यहीं पे बनी गाला में ही है और ये सारी अवाम उसके साथ आई हुई है। ये देख रहे हैं, ये अवाम Imran khan के लिए आई है। और जो ये खबरें बना रहे हैं Pakistan में कि Imran khan बनी गाला में नहीं है, हम उसकी हिफाजत के लिए खड़े हैं, यहीं पे रहेंगे और वो भी यहीं पे रहेगा, कोई हाथ लगा के देखे।
Pakistan की सियासत में फिर बवाल है। Imran khan पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। अटकलें तेज हैं कि किसी भी वक्त उनकी गिरफ्तारी हो सकती है। आज तक ब्यूरो।